तो अब भारत की तरफ से तुर्की को ऐसी लात पड़ी है जिसे तुर्की सदियों तक नहीं भूलने वाला क्योंकि तुर्की की कमपनियों को भारत के एक ऐसे प्रोजेक्ट से बाहर निकाला जा चुका है जिससे तुर्की की कमपनियों का लगभग 100 करोड से भी अधिक का फ जा चुके हैं जिससे तुर्की को एक करारा जटका भारत की तरफ से मिला है। इन वार शिप्स को मोस्ट पावरफुल और अन्य देश में इस्तिमाल हो रहे युद्ध पोतों की अपेक्षा एडवांस बनाया जा सके। क्योंकि देखा जाए तो तुर्की डिफेंस हत्यारों की टेक्नोलाजी के मामले में कई देशों से आगे है। लेकिन हाल ही में खबर निकल कर आई कि तुर्की की पाकिस्तान में बढ़ती दखल के कारण भारत की हिंदुस्तान शिप्यार्ड लिमिटेड की तरफ से तुर्की की कमपनी को लात मार कर बाहर निकाला जा चुका है। पूरी अपडेट क्या है इस वीडियो में समझते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले तुर्की को भारत की डिफेंस में दखल करने से पहले उसको करारा जटका मिल चुका है। उसके लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। क्योंकि यह आपके लिए एक सेकंड का काम है लेकिन इससे हमारी काफी बड़ी मदद होती है। देखिए इस समय भारत समुद्र में अपनी पकड बनाने के लिए नेवी पावर को मजबूत करने में जुटा हुआ है। ताकि चीन जैसे देश के इंडियन ओशियन और बी ओफ बंगाल में बढ़ती दखल को कड़ी टक कर दी जा सके और आगे चलकर चीन जैसे देश भारत पर हमला न कर सके। क्योंकि देखा जाए तो लगातार चीन इंडियन ओसियन और वे ओफ बंगाल में अपनी एडवांस सबमरीन और स्पाई शिप को डेपलॉय कर रहा है, तो ऐसे में भारत को भी हिंद महासागर में अपनी इंडियन नेवी पावर को बढ़ाना जरूरी हो चला है. और इसी लिए पिछले साल यानि की 2023 में इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से हिंदुस्तान शिप्यार्ड लिमिटेड को पाँच की संख्या में एडवांस और लेटेस्ट वार्शिप्स यानि की युद्धपोद बनाने का कॉन्ट्रैक्ट सौंपा गया था, जिसमें हिंदुस्तान शिप्यार्ड लिमिटेड ने तुर्की की एक फर्म के साथ एग्रिमेंट किया था, जिसमें तुर्की के इंजीनियरों को भारत में आकर इन जहाजों की डेवलप्मेंट में हिस्सा लेना था, ताकि भारत की इन जहाजों को एडवांस और लेटेस्ट टेकन पर डेवलप किया जा सके। क्योंकि देखा जाए तो तुर्की टेक्नोलाजी के मामले में काफी आगे है और तुर्की जैसे देश समय समय पर आधुनिक टेक्नोलाजी से लैस्ट डिफेंस हतियारों को डेवलप करते रहते हैं। डिजाइन के अलावा तुर्की के इंजीनियरों को इंजीनियरिंग सेवाएं, योजना और जहाज के डेवलपमेंट की स्पेशलिटी तैयारी प्रदान करनी थी। लेकिन भारत के लिए दिक्कत वाली बात यह थी कि तुर्की का जुकाव पाकिस्तान की ओर बढ़ता जा रह था और तुर्की पाकिस्तान से दूरियां बनाने के लिए तैयार नहीं था, जिससे आगे चल कर तुर्की भारत में बनाए जा रहे जहाजी बेड़े की टेक्नोलाजी पाकिस्तान को ट्रांसफर कर सकता था, और हाल ही में एक खबर निकल कर आई कि इसी लिए भारत की HSL य भी समझोतों को समाप्त कर दिया, और भारत की हिंदुस्तान शिप्यार्ड लिमिटेड स्वयम ही पूरी तरह से इंडी जीनियस टेक्नोलाजी पर निर्मान कार्य को अंजाम देगा, और आपको जानकर हैरानी होगी कि यह भारत की तरफ से तुर्की को दिया गया कोई बिलियन अमेरिकी डॉलर के बीच है। कि इसमें कुछ क्रिटिकल टेक्नोलाजी की जरूरत पढ़ेगी तो उसके लिए फ्रांस और गिरीश जैसे देशों से भारत की यह कंपनी मदद लेने वाली है। वहीं भारत ग्रीश के साथ अपने संबंधों को मजबूत करने में जुटा हुआ है ताकि जरूरत पढ़ने पर ग्रीश की मदद ली जा सके। और अगर आप ध्यान दें तो पिछले साल 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ग्रीस यात्रा ने दोनों देशों के बीच सहयोग का रास्ता खोला है। वैसे आपको बता दें कि जिन जहाज का निर्मान FASB यानि कि Fast Support Vassels प्रोजेक्ट के तहत किया जाना है, ये जहाज युद्ध पोत की तरह खुद लड़ने के लिए नहीं इस्तिमाल किये जाते हैं। बलकि एरक्राफ्ट कैरियर और युद्ध पोतों के लिए फ्यूल, खाने पीने की वस्तुएं और टेक्निकल सपोर्ट मुहया कराने के लिए इस्तिमाल किये जाते हैं। तो दुनिया के सभी देशों को लेकर कुल 41 एरक्राफ्ट कैरियर है। और इस समय केवल भारत के पास दो की संख्या में I-NS एरक्राफ्ट कैरियर मौजूद है, जो की काफी पावरफुल और एडवांस है। और भारत के पास जो powerful और advanced INS aircraft carrier है, लगभग एक छोटे शहर के आकार के होते हैं, जिनमें खाने, पीने, नहाने और सोने के साथ-साथ, खेलने और कूदने की सुविधा भी होती है. यानि की एक aircraft carrier में लगभग वो सभी सुविधाएं होती हैं, जो किसी एक छोटे शहर में होती है. और एक aircraft carrier में लगभग 50 से भी अधिक लड़ाकू विमान यानि की fighter jet होते हैं, और यह aircraft कई प्रकार के air defense system और powerful हतियारों से less होता है. इस समय आप अपने mobile phone की screen पर जो विशाल जहाज देख रहे हैं, यही है भारत का INS aircraft carrier. तो ऐसे में aircraft carrier के लिए हतियारों से लेकर खाने पीने की वस्तुएं और aircraft carrier में इस्तमाल होने वाले fuel की supply करने के लिए इन ही fast support vessels, यानि कि जहाज बेड़ों की जरूरत पड़ती है. क्योंकि मान लीजिए, अगर युद्ध शुरू हो गया, तो ऐसे में aircraft carrier कई महीना या कई सालों तक समुद्र में ही रहते हैं और एक aircraft carrier में लगभग 100 से अधिक तो पाइलट ही होते हैं. तो ऐसे में इनको सभी सुविधाएं और हतियारों की supply के साथ साथ, fuel की supply करने के लिए, जो भारत में 5 की संख्या में जहाजी बेड़े बनाए जा रहे हैं, इन ही का इस्तिमाल किया जाएगा. हालां कि देखा जाए तो ये जहाजी बेड़े एक प्रकार के युद्ध पोत होते हैं, लेकिन इसका इस्तिमाल directly युद्ध में नहीं किया जाता, बलकि यह हतियारों की supply करने के लिए ही मुख्य तौर पर इस्तिमाल किये जाते हैं. फिर भी किसी भी युद्ध में इनका बहुत बड़ा योगदान होता है, इनके बिना किसी भी युद्ध में हतियारों की supply कर पाना असंभव है. बाकी आपको क्या लगता है कि इन पांचों युद्ध पोतों को बनाने में दूसरे देश की टेकनोलोजी की मदद लेनी पड़ेगी, या फिर भारत खुद पूरी तरह से स्वदेशी तोर पर डेवलप कर पाएगा, अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं. और इस वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर करें, ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सकें. इसी तरह और भी नॉलजबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पर जरूर सेलेक्ट करें. जै श्री राम!